हाय एवरीवन, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel JSK Mind Educational Classes में। आज का जो टॉपिक है वो cell biology का है। cell biology का जो टॉपिक है इसमें हम सेल से रिलेटेड अध्ययन करेंगे। इसमें वो ही इम्पोर्टेंट पॉइंटों का अध्ययन करेंगे जो कि exams में पूछे जाते हैं। पूरा डिटेल में न पढ़ के शॉर्ट में पढ़ेंगे। इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो हम इसमें कवर करेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ सेल के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जो आप सबको पता है। एक बेसिकली मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो सेल होती है, सेल की जो कवरिंग होती है उसको बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। वो फास्फोलिपिड की बनी हुई होती है। किसकी बनी हुई होती है? फास्फोलिपिड, फास्फोलिपिड की, ठीक है। और जो सेल होती है, सेल के बीच में केंद्रक होता है जिसको न्यूक्लियस बोलते हैं। इसमें जेनेटिक मटेरियल यानी कि डीएनए, क्रोमोसोम आदि पाए जाते हैं, वो है केंद्र के अंदर। और जो कोशिका है, सेल है, सेल और केंद्र के बीच जो सेलुलर कंटेंट होते हैं उनको साइटोप्लाज्म कहते हैं। सॉरी, केंद्रक जो सेल का जो न्यूक्लियस है उसके और जो सेल की जो कवरिंग है, सेल की जो कवरिंग है यानी कि सेल मेम्ब्रेन, उसके बीच में जो भी सेलुलर कंटेंट होते हैं उनको साइटोप्लाज्म कहते हैं। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है और आगे अपन अध्ययन करते हैं इसके बारे में। ठीक है, अपन स्टार्ट करते हैं cell biology. cell biology के अंदर सबसे पहले है सेल। सेल, सेल क्या होता है? Cell basic functional unit and smallest unit of body, यानी कि जो बॉडी की सबसे, सबसे बेसिक यूनिट होती है, फंक्शनल यूनिट होती है, उसको बोलते हैं सेल बोलते हैं। और smallest unit of the body, शरीर की सबसे छोटी इकाई को हम सेल कहते हैं। आगे का जो ये वर्ड है साइटोलॉजी है। साइटोलॉजी क्या होता है? स्टडी ऑफ सेल, उसको साइटोलॉजी कहते हैं। नेक्स्ट है साइटोप्लाज्म। मैंने आपको बताया जो कोशिका के केंद्रक मतलब न्यूक्लियस और कोशिका झिल्ली सेल मेम्ब्रेन के बीच में जो भी सेलुलर कंटेंट होते हैं उसको साइटोप्लाज्म कहते हैं। नेक्स्ट है सेल मेम्ब्रेन। सेल मेम्ब्रेन के बारे में भी आपको बताया मैंने कि outer boundary of cell formed by the phospholipid. क्या होती है? फास्फोलिपिड की बनी हुई होती है। इसमें फास्फोलिपिड कितना परसेंट होता है? 75% फास्फोलिपिड से बनी हुई होती है। बाकी जो बचा वो कोलेस्ट्रॉल, वो भी लिपिड के होते हैं, कोलेस्ट्रॉल से होती है। आगे है साइटोसोल। क्या होता है साइटोसोल? जो साइटोप्लाज्म होता है, मैंने आपको बताया कि साइटोप्लाज्म जो केंद्रक और झिल्ली के बीच में होता है, साइटोप्लाज्म जो केंद्रक और झिल्ली के बीच में जो दर, जो सेलुलर कंटेन होता है, उसमें जो द्रव वाला पोर्शन होता है, फ्लूइड वाला पोर्शन होता है, उसको बोलते हैं साइटोसोल। देखिए कि साइटोप्लाज्म के फ्लूइड वाले पोर्शन को कहते हैं साइटोसोल। ये साइटोसोल है पचपन परसेंट होता है टोटल सेल वॉल्यूम, जितना सेल वॉल्यूम होता है उसका पचपन परसेंट होता है। ये इंपॉर्टेंट है कि कितना परसेंट होता है, पचपन परसेंट। अब ये पचपन परसेंट जो साइटोसोल होता है इसमें नाइन्टी परसेंट वाटर होता है। कितना कंटेन करता है, नाइन्टी परसेंट वाटर उसमें होता है, बाकी अदर मटेरियल होते हैं। अब कुछ स्पेसिफिक पॉइंट है जिनको आपको याद रखना है। स्मॉलेस्ट सेल है माइक्रोप्लाज्मा, यानी कि पूरे जो जीव है, जीवों में सबसे स्मॉलेस्ट जो सेल है वो है माइक्रोप्लाज्मा। ये कई बार exams में पूछ सकता है। लार्जेस्ट सेल है ओस्ट्रिच एग, ये सबको पता है कि शुतुरमुर्ग का जो अंडा है ओस्ट्रिच एग, एग वो है सबसे लार्जेस्ट सेल। अब नेक्स्ट वाला जो पॉइंट है, सेल जिसमें कोशिका विभाजन नहीं होता है, ध्यान रखना, जो नर्व सेल होती है एक बार जो तंत्रिका कोशिका एक बार डैमेज हो जाती है वो वापस ज़िंदगी में कभी नहीं बन पाती है। तो वो बोलते हैं कि इसमें कोशिका विभाजन नहीं होता इसलिए ऐसा होता है। तो सेल, सेल है, नर्व सेल है, इसमें कोशिका विभाजन कभी नहीं होता है, तो इसको बोलते हैं कि ये एक बार डैमेज हो जाती है तो उसके बाद में वापस रिकवर नहीं हो पाती है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट वाला पॉइंट है पॉइंट नंबर चार, सेल जिसमें सबसे तेज़ी से कोशिका विभाजन होता है। अब ये भी पूछ सकता है कि फास्टेस्ट सेल डिवीजन किसमें होता है। जो लीवर की सेल होती है वो उसमें सेल डिवीजन सबसे ज़्यादा होता है, सबसे तेज़ी से होता है। तो इसमें भी यह है कि सेल जो लीवर होता है एक बार डैमेज भी हो जाता है, अगर आधा लीवर भी डैमेज हो जाता है तो वापस रिकवर कर सकता है, क्योंकि उसमें कोशिका विभाजन सबसे तेज़ी से होता है। तो ये हो गया। तो ये दोनों चीज़ें याद रखनी है आपको। पांचवा जो पॉइंट है, रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले मृत कोशिका की खोज की थी, यानी कि जो डेड सेल है, dead cell are discovered by Robert Hooke. Dead cell, dead cell. और केंद्रक की खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। तो जिसने मृत कोशिका में मृत कोशिका की खोज की थी उसको फादर ऑफ साइटोलॉजी बोलते हैं। फादर ऑफ साइटोलॉजी किसे बोलते हैं? रॉबर्ट हुक को बोलते हैं। नेक्स्ट है एंटोनी वॉन लीवेनहोक सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज की थी। एंटोनी वॉन जो लीवेनहोक वैज्ञानिक है, साइंटिस्ट, इन्होंने सबसे पहले लाइव सेल खोजी थी, मतलब जीवित कोशिका। जीवित कोशिका के बारे में पूछे तो एंटोनी वॉन लीवेनहोक, इनको फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी भी कहते हैं, फादर ऑफ बैक्टीरियोलॉजी।
ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको याद रखना। अब इन ह्यूमन मतलब मानव जाति में क्या होता है, सबसे छोटा सेल क्या होता है, सॉरी सबसे छोटी सेल होती है वो स्पर्म है। जो स्पर्म है उनको सबसे छोटी सेल बोलते हैं, स्मॉलेस्ट सेल स्पर्म है वो स्मॉलेस्ट सेल है। नेक्स्ट है लार्जेस्ट सेल ओवम, सॉरी ये लिखने में थोड़ा गलत हो गया, तो ओवम है, ओवन नहीं है, ओवम, सॉरी, ठीक है, ओवम, ओवम अं, जो अंडाणु होता है वो सबसे लार्जेस्ट सेल है। और लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट का मतलब एक तो लार्जेस्ट होता है जैसे उसमें क्या होता है, और लार्जेस्ट में क्या होता है चौड़ाई के हिसाब से देखा जाता है, जबकि लॉन्गेस्ट मतलब लंबाई के हिसाब से सबसे बड़ी सेल है नर्व सेल, लॉन्गेस्ट लंबी, वो लॉन्गेस्ट सेल है नर्व सेल, ये भी याद रखना है। सेल ऑर्गेनेल्स, इनको अपन बोलते हैं कोशिकांग, क्या बोलते हैं, सेल ऑर्गेनेल्स, कोशिकांग। ये किस में पाए जाते हैं, साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं, साइटोप्लाज्म में कोशिकांग पाए जाते हैं। उनके बारे में शॉर्ट में अध्ययन करेंगे, वो ही चीज़ अध्ययन करेंगे जो कि आपको exams में पूछी जाती है। पहला है सेंट्रोसोम। सेंट्रोसोम क्या होता है, सेंट्रोसोम फ्रेंड्स जो होते हैं situated near the nucleus containing two centriole, ये न्यूक्लियस के पास में होते हैं और जब माइटोसिस होता है, जब सेल डिवीजन होता है तो ये पोल्स पे चले जाते हैं। ये हो गया सेंट्रियोल्स। राइबोस, अब, अब नेक्स्ट वाला है पॉइंट राइबोसोम। राइबोसोम किसके बने होते हैं, made by R R N A, किसके द्वारा बने होते हैं, made by R R N A. Responsible for protein synthesis, ये किस क्या काम करते हैं, प्रोटीन का निर्माण करते हैं। सिचुएटेड ऑफ रफ एंडोप्ला, ये भी पूछ सकते हैं कि किस पे स्थित होते हैं जो राइबोसोम होते हैं, वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में होते हैं। एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को बोलते हैं अंतर्प्रद्रव्यी जालिका। नेक्स्ट वाला है लाइसोसोम, इसको क्या है, सुसाइड बैग भी कहते हैं, सुसाइड बैग और एटम बम भी कहते हैं। ये आप सबको पता है। क्यों कहते हैं, क्योंकि इसमें कुछ हाइड्रोलाइटिक एंजाइम होते हैं जो सेल के जो मर्त पार्ट होते हैं, डेड, डेड पार्ट होते हैं, उनको ये डाइजेस्ट करता है। तो ये डाइजेस्टिव सिस्टम का इंट्रासेलुलर, इंट्रासेलुलर डाइजेस्टिव सिस्टम का एक, अ, अंग है सेल का, तो ये भी पूछ सकते हैं। अदर नेम ऑफ लाइसोसोम ये है सुसाइड बैग। नेक्स्ट है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसका हिंदी में नाम होता है अंतर्प्रद्रव्यी जालिका। अब इसमें क्या है, दो प्रकार की होती है, एक तो होती है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये दोनों ही याद रखना है। जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो प्रोटीन का निर्माण करती है और स्मूथ एंडो, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो लिपिड का निर्माण करती है, ठीक है। नेक्स्ट वाला है गोल्जी अपरेटस। गोल्जी अपरेटस क्या होता है? ये क्या पैकेजिंग का काम करता है, जो प्रोटीन के बंडल्स बनाता है। तो इसका क्या काम हो गया? Protein packaging of protein, protein के पैकेजिंग बंडल बनाता है। माइटोकॉन्ड्रिया है, सबको पता है, इसको पावर हाउस ऑफ सेल कहते हैं। और ध्यान रखना लीवर, मसल, सेल और किडनी में सर्वाधिक संख्या में रहते हैं, क्योंकि ये जीवन के लिए ये अंग बहुत इंपॉर्टेंट है। इनमें लीवर, मसल्स, सेल और किडनी में सर्वाधिक संख्या में होते हैं। Mitochondria have their own DNA, उनका खुद का डीएनए होता है माइटोकॉन्ड्रिया का। नेक्स्ट है न्यूक्लियस, केंद्रक। इसमें क्या होता है? कंटेन्स जेनेटिक मटेरियल, क्रोमोसोम रहते हैं और कंटेन जीन्स, जीन्स इसमें पाए जाते हैं। जीन, आप देखिए जीनोम क्या होता है? जीनोम एक सेट होता है। इसमें क्या होता है? The complete genetic information present in organism called genome. Genome किसको कहते हैं? जिसमें संपूर्ण जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है उसको जीनोम बोलते हैं, जीनोम कहते हैं। In human genome contain about, ये कितने हैं? पच्चीस हज़ार से तीस हज़ार जीन्स होते हैं जीनोम में। ये पूछ सकते हैं कि ह्यूमन में कितने जीन होते हैं, लगभग कितने होते हैं एक्सपेक्टेड। तो ये सेल से रिलेटेड कुछ छोटे-छोटे टॉपिक थे, लेकिन बड़े महत्वपूर्ण है, exams में पूछे जा सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, इसका नेक्स्ट पार्ट जल्द ही आएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.